अक्षेत्रित्या पर अक्षेपुन्य की प्राप्ती और मालक्ष्मे की पूझा पानी के लिए विशेश उपाय किये जाते हैं परन्तु इस दिन यदि कुछ चीजों को घर लाया जाए जो की धन की देवी को पसंद है तो मालक्ष्मी अवश्य ही प्रसंद होती हैं आईए जानते हैं क्या है वो चीजें ताकि आप इस अक्षेत्रितिया इन्हें घर लाकर धन की देवी को खुश कर सके लक्ष्मी पादुका अक्षेत्रितिया पर सोने चांदी की वस्तों खरीदने का महत्व है इसलिए मालक्ष्मी की सोने या चांदी की पादुका खरीद कर घर अवश्य ले आए कोडी मालक्ष्मी को धन कोडी पसंद है अक्षेत्रितिया के दिन कुछ कोडियों को घर अवश्य ले आए और हल्दी और केसर क्या प्रयोक करके उसका विधिवत पूजन अवश्य करे नारियर एक आखवाला नारियर मालक्ष्मी की कृपा पाने में सहायक होता है अक्षेतृतिया के दिन इसे घर में पूजा स्थान में स्थापित करके देवी लक्षमी की कृपाप पास सकते हैं देवी मूर्ती अक्षेतृतिया के दिन पारत की देवी लक्षमी घर लाएं और नियमित रूप से इनका पूजन करें कचुआ मालक्षमी के विभिन वाहनों में से एक है कचुवा धन की देवी को प्रसंद करने के लिए अक्षेत रितिया के दिन पारद या इसफटिक का बना कचुवा घर पर अवश्य लाएं लक्षमी यंत्र धन योग बनाने धन पाने के लिए लक्षमी यंत्र लाएं और इसका विधिवत पूजन अवश्य करें लक्ष्मी नरायन की मूर्ती अक्षेत रतिया के दिन पारद के लक्ष्मी नरायन की मूर्ती घर ले आए और इसे पूजा घर में स्थापित करके इसकी रोजाना विद्वत पूजन करें शंक लक्षमी के हाथ में स्थित दक्षिनवर्ती शंक भी धन दायक माना गया है अक्षेत रितिया पर इसे घर लाकर पूजा घर में अवश्य स्थापित करें